रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच में आईपीएल 2024 का मैच नंबर 10 जो खेला जाएगा एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में, जो आरसीबी का होम ग्राउंड है। और ये वाला मैच 29 मार्च को शाम साढ़े सात बजे खेला जाएगा। और इसी स्टेडियम पर आईपीएल का जो मैच खेला गया था आरसीबी और पंजाब किंग्स के बीच में, इसी वेन्यू पर खेला गया था और उस मैच को आरसीबी ने विन किया था, ऑलरेडी आपको पता होगा। और उस मैच में हम लोगों ने हर एक लीग में, हर एक कॉन्टेस्ट में अल्ट्रा विनिंग किया था। तो आज के इस वीडियो में हम इस मैच का स्मॉल लीग से लेकर मेगा ग्रैंड लीग का स्पेशल प्रिडिक्शन के बारे में बात करने वाले हैं। यानी इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि दोनों टीम से आपको विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में अपने टीम में किसको लेना है, किसको ड्रॉप करना है, बैटिंग वाले सेक्शन में आपको अपने टीम में किसको लेना है, किसको ड्रॉप करना है, ऑलराउंडर वाले सेक्शन में आपको अपने टीम में किसको लेना है, किसको ड्रॉप करना है, और बॉलिंग वाले सेक्शन में आपको अपने टीम में किसको लेना है, किसको ड्रॉप करना है। और आज मैं आपको दोनों टीम से सात से आठ ऐसे प्लेयर के बारे में बताने वाला हूं जो इस मैच में आपको मेगा लीग में अच्छा खासा रैंक दिला करके लाखों और करोड़ों में विनिंग कराएगा। और लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस मैच में कौन वो प्लेयर है जो कैप्टन और वाइस कैप्टन का सबसे बेहतरीन कंटेंडर बनने वाला है। तो चलिए एक एक करके मैं आपको हर एक चीज डिटेल में समझाता हूं। तो जैसा मैंने बोला ये वाला मैच कहां पर खेला जाएगा, एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में, जो आरसीबी का होम ग्राउंड है। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि इस पिच पर ना एक्चुअल में क्या होता है, किसको सपोर्ट मिलता है यहां पर। अब देखो, अगर आप लोगों ने मेरा वीडियो पहले से देखा होगा ना तो आपको ऑलरेडी पता होगा कि ये वाला पिच ना हाईली बैटिंग पिच होता है। और पिछले मैच में देखो जो आरसीबी और पंजाब किंग्स के बीच में मैच खेला गया इसी वेन्यू पर, पंजाब किंग्स पहले बैटिंग किया, एक सौ छिहत्तर रन बनाया छह विकेट के नुकसान पर, और आरसीबी एक सौ अठहत्तर रन बनाया छह विकेट के नुकसान पर, यानी इस रन को चेस कर लिया। और इस मैच में ना जो मैंने इस मैच का वीडियो बनाया था उसमें मैंने क्लियर कट बता दिया था कि अगर इस मैच में पंजाब किंग्स पहले बैटिंग किया ना तो यही एक सौ सत्तर या एक सौ अस्सी के बीच में आपको स्कोर बनता हुआ दिखेगा, क्योंकि पंजाब किंग्स का बैटिंग ऑर्डर उतना मजबूत नहीं था। और आसानी से देख सकते हो एक सौ छिहत्तर रन का यहां पर स्कोर बना था पहले बैटिंग करते हुए, और इस रन को आरसीबी ने चेस कर लिया, एक सौ अठहत्तर रन बना दिया। अब देखो जो फर्स्ट इनिंग में छह विकेट गिरा है ना, उसमें से चार विकेट फास्टर और दो विकेट स्पिनर को मिला, और जो सेकंड इनिंग में छह विकेट गिरा है ना उसमें से चार फास्टर और दो स्पिनर को मिला, यानी स्कोर काफी सही बना इस मैच में, और वो स्कोर चेस भी हो गया। और सबसे ज्यादा विकेट मिला है फास्टर को, टोटल आठ विकेट फास्टर को मिला, स्पिनर को मात्र चार विकेट मिला है दोनों इनिंग को मिला करके। अब देखो ये वाला मैच जो आरसीबी और जीटी के बीच में इक्कीस मार्च दो हज़ार तेईस को खेला गया था इसी वेन्यू पर, इसमें क्या हुआ, आरसीबी कर लेना, यहां पर आरसीबी होगा, आर आर मैंने गलती से टाइपिंग कर दिया है, इसको आरसीबी कर लेना, एक सौ संतानवे रन बनाता है पांच विकेट के नुकसान पर, और जीटी इस रन को चेस कर लेता है, आसानी से देख सकते हो एक सौ रन यहाँ पर चेस हो रहा है मात्र चार विकेट के नुकसान पर। अब इस मैच में जो फर्स्ट इनिंग में पांच विकेट गिरा है ना, उसमें से दो विकेट फास्टर और तीन विकेट स्पिनर को मिला, और जो सेकंड इनिंग में चार विकेट गिरा है ना, उसमें से चारों में से चारों फास्टर को मिला है, स्पिनर को एक भी विकेट नहीं मिला है। यानी यहाँ पर आपको पता चल रहा होगा कि फास्टर को थोड़ा सा ज्यादा सपोर्ट मिलता है स्पिनर के तुलना में। अब ये वाला मैच देखो जो दो हज़ार तेईस में ही खेला गया था केकेआर और आरसीबी के बीच में, और ये वाला भी मैच इन्हीं दोनों टीम के बीच में खेला जाएगा। तो यहां से भी आप आइडिया लगा सकते हो। केकेआर पहले बैटिंग किया, इस मैच में दो सौ रन बना दिया पांच विकेट के नुकसान पर। सोच सकते हो कितना ज्यादा हाईली बैटिंग पिच यहां पर होने वाला है। और आरसीबी सेकेंड इनिंग में बैटिंग किया, एक सौ उन्यासी बनाया आठ विकेट के नुकसान पर। अब जो पहले इनिंग में पांच विकेट गिरा है ना, उसमें से तीन फास्टर और दो स्पिनर को मिला। सेकेंड इनिंग में जो आठ विकेट गिरा है उसमें से दो विकेट फास्टर और पांच विकेट स्पिनर को मिला, बाकी बाद एक विकेट रन आउट हुआ था। अब देखो यहां पर स्पिनर को पांच विकेट मिला है सेकंड इनिंग में। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उस मैच में ना केकेआर काफी बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया आरसीबी के सामने, जिसके कारण आरसीबी पर प्रेशर आ गया। और उस कंडीशन में जब किसी टीम पर प्रेशर आता है ना, तो जो टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करता है ना, उसका स्पिनर गेम में आ जाता है, क्योंकि जो सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है उसका हर एक बैट्समैन हर एक बॉल को मारने के चक्कर में रहता है, जिसके कारण स्पिनर को काफी ज्यादा सपोर्ट मिल जाता है। इसीलिए यहां पर सेकंड इनिंग में पांच विकेट स्पिनर को मिला है। अगर आप इन तीनों मैच को ध्यान से देखोगे ना, तो आपको एक चीज पता चल जाएगा कि इस पिच पर ना स्कोर काफी सही बन रहा है। यहां पर एक सौ छिहत्तर बना, चेस हो गया, यहां पर एक सौ संतानवे बना, चेस हो गया, यहां पर दो सौ बना, काफी ज्यादा स्कोर बन गया, जिसके कारण ये वाला रन सिर्फ चेस नहीं हुआ है। अब देखो अगर आप इन तीनों मैच को देखोगे ना, तो फर्स्ट इनिंग में टोटल सोलह विकेट गिरा है, जिसमें से नौ विकेट फास्टर और सात विकेट स्पिनर, और इन तीनों मैच को मिला करके सेकेंड इनिंग में पंद्रह विकेट गिरा है, जिसमें से दस विकेट फास्टर और पांच विकेट स्पिनर को मिला है। यानी इतना समझ लो बैट्समैन आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा इस मैच में, बैट्समैन को लेकर के चलना और फास्टर बॉलर को ज्यादा लेना स्पिनर के तुलना में, क्योंकि फास्टर को थोड़ा सा ज्यादा सपोर्ट मिलता है स्पिनर के तुलना में। यहां पर देखो नौ फास्टर सात स्पिनर, यहां पर दस फास्टर पांच स्पिनर, वो भी यही वाला पांच है, इजी से देख सकते हो, ध्यान से समझना। यहां पर टोटल ये पांच हो गया और यहां पर दो हो गया, टोटल यहां पर सात विकेट होगा। अब आगे सिंपली बात करते हैं इन तीनों मैच का ना ड्रीम टीम के बारे में, क्योंकि इस पिच पर एक्चुअल में होता क्या है वो चीज हम लोगों ने देख ली। अब यहाँ पर सिंपली बात करते हैं जो मैंने आपको पीछे तीन मैच दिखाया ना, जो इस वेन्यू पर खेला गया है, उन तीनों मैच का हम ड्रीम टीम के बारे में बात करते हैं। यहीं से हमको पता चलेगा कि जब इस पिच पर मैच खेला जाता है तो कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन बनता है ड्रीम टीम का। तो सबसे पहले यही वाला मैच देखो जो पिछला ही मैच खेला गया आरसीबी और पंजाब किंग्स के बीच में, कैप्टन बना विराट कोहली जो एक बैट्समैन है, वाइस कैप्टन बना यहां पर हरप्रीत हरप्रीत बरार जो क्या है बॉलर है।
अब ये वाला मैच देखो जो आरसीबी और जीटी के बीच में खेला गया, इसमें कैप्टन बना शुभमन गिल जो क्या है बैट्समैन है, वाइस कैप्टन बना विराट कोहली और ये भी क्या है बैट्समैन है, यानी इसमें कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों बैटिंग वाले सेक्शन में बना है। अब ये वाला मैच देखो जो केकेआर और आरसीबी के बीच में खेला गया, इसमें कैप्टन बना जेसन रॉय जो क्या है बैट्समैन है, वाइस कैप्टन बना वरुण चक्रवर्ती जो है बॉलर। अगर आप इन तीनों मैच को ध्यान से देखोगे ना तो आपको एक चीज हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा कि इन तीनों मैच में ना जो कैप्टन बना है ना वो बैटिंग वाले सेक्शन में ही बना है, यानी बैट्समैन ही बना है। यहां पर भी कैप्टन बैटिंग वाले सेक्शन में बना, यहां पर भी बैटिंग वाले सेक्शन में बना, यहां पर भी बैटिंग वाले सेक्शन में बना, और वाइस कैप्टन यहां पर बैटिंग वाले सेक्शन में बना, यहां पर बॉलिंग वाले सेक्शन में बना और यहां पर बॉलिंग वाले सेक्शन में बना। इसीलिए मैंने बोला था कि ये पिच ना बैट्समैन को काफी ज्यादा सपोर्ट करता है, तो इस मैच में भी जो कैप्टन और वाइस कैप्टन बनेगा ना, हाईली चांस है कि बैटिंग वाले सेक्शन में ही आपको बनता हुआ दिखेगा। तो अगर आप टीम बना रहे हो इस मैच में तो कैप्टन और वाइस कैप्टन खास करके आपको बैटिंग वाले सेक्शन में लेकर के चलना है और ऑलराउंडर वाले सेक्शन में लेकर के चलना है, क्योंकि ऑलराउंडर भी बैटिंग ही करता है। किसको बनाना है आगे आपको मैं बता दूंगा। आगे सिंपली बात करते हैं Telegram चैनल के बारे में। अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है ना, तो सबसे पहले इस Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि इस आईपीएल में हर एक मैच का हंड्रेड परसेंट फ्री में विनिंग टीम आपको इसी Telegram चैनल में मिलेगा। जिस टीम के साथ मैं खेलता हूं सेम टू सेम वही टीम मैं आपको इस Telegram चैनल में देने वाला हूं, तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर बाई चांस डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स के लिंक से ओपन ना हो तो कैसे आपको ज्वाइन करना है अभी आपको पता चल जाएगा। ओरिजिनल और ऑफिशियल Telegram चैनल में ज्वाइन होने के लिए आपको सिंपली अपने Telegram में किसी भी फ्रेंड को या किसी भी मेंबर को ये वाला मैसेज आपको सेंड कर देना है। एट द रेट लगा करके जो चैनल का नाम है वही आपको लिखना है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। और मैं आपको बताता हूं आपको करना क्या है। वहां पर एट द रेट लिखना है, उसके बाद चैनल का नाम लिखना है, जैसे कि ए के जे ओ एन, उसी में सटा करके F A N T A S Y, जैसे ही इतना लिख करके सेंड करोगे ना वो मैसेज क्लिकेबल बन जाएगा। और जैसे ही उस पर क्लिक करोगे ना डायरेक्ट हमारा Telegram चैनल ओपन होगा। नीचे में आपको ज्वाइन का बटन मिलेगा, ज्वाइन के बटन पर क्लिक करके आपको हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना है। और एक बात हमेशा याद रखना, हमारे नाम से कभी भी किसी को भी टीम के लिए पैसा मत देना, क्योंकि मैं हर एक चीज आपको हंड्रेड परसेंट फ्री में देता हूं। आगे सिंपली बात करते हैं टॉप परफॉर्मर प्लेयर के बारे में, यानी जब ये दोनों टीम एक दूसरे के सामने मैच खेलता है तो दोनों टीम में कौन कौन ऐसा प्लेयर है जो हमेशा एक दूसरे के सामने परफॉर्म करता है। तो सबसे पहले ये वाला मैच देखो जो इसी वेन्यू पर खेला गया था 26 अप्रैल 2023 को। इस मैच में क्या हुआ, केकेआर पहले बैटिंग किया, 200 रन बनाया पांच विकेट के नुकसान पर। आरसीबी इस रन को चेस नहीं कर पाया, एक रन बनाया आठ विकेट के नुकसान पर और इस मैच को केकेआर विन कर लेता है इक्कीस रन से। अब इस मैच में जो टीम मेगा लीग में रैंक वन में आकर के दो करोड़ का विनिंग किया है ना, कुछ इस प्रकार से आपको दिखेगा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उस मैच में ना आरसीबी की तरफ से top performer player Virat Kohli चौवन रन बनाया, महिपाल लोमरोर चौंतीस रन, वनिंदु हसरंगा पांच रन प्लस दो विकेट, लेकिन इस बार एसआरएच की तरफ से खेल रहा है। उसके बाद विजय कुमार तेरह रन प्लस दो विकेट। और ड्रीम टीम में आपको यही सब प्लेयर दिखेगा, जैसे कि विराट कोहली, यहां से महिपाल लोमरोर, वनिंदु हसरंगा और विजय कुमार दिखेगा, लेकिन ये दोनों आपको आरसीबी की तरफ से खेलता हुआ नहीं दिखेगा। बात करें केकेआर की तरफ से टॉप परफॉर्मर उस मैच में, तो नारायण जगदीशन सत्ताईस रन बनाया जो इस बार खेलेगा नहीं। Jason Roy already rule out हो चुका है, लेकिन उस मैच में छप्पन रन का पारी खेला था। नीतीश राणा अड़तालीस run, Venkatesh Iyer इकतीस run, Andre Russell दो विकेट, वरुण चक्रवर्ती तीन विकेट और सुयश शर्मा आपको दो विकेट दिखेगा। और ड्रीम टीम में आपको यही सब प्लेयर दिखेगा, जैसे कि Narayan Jagadeesan, Jason Roy, Nitish Rana, Venkatesh Iyer, Andre Russell और वरुण चक्रवर्ती और सुयश शर्मा दिखेगा। समझ में आ चुका है। और इस टीम में ना कैप्टन बना था जेसन रॉय, चूंकि ये वाला मैच इसी वेन्यू पर खेला गया था, इसीलिए बैटिंग वाले सेक्शन में ही कैप्टन बना है छप्पन रन बना करके। वाइस कैप्टन बना था वरुण चक्रवर्ती तीन विकेट निकाल करके। तो यहां से इस पर फोकस करना, ध्यान से समझने का प्रयास करना कि कौन कौन प्लेयर हमेशा एक दूसरे के सामने परफॉर्म कर रहा है। आगे बात करते हैं एक और मैच के बारे में, और ये वाला भी मैच दो हज़ार तेईस में छह अप्रैल को खेला गया था इन्हीं दोनों टीम के बीच में। इस मैच में क्या हुआ, इसमें भी केकेआर पहले बैटिंग किया, दो सौ चार रन बनाया सात विकेट के नुकसान पर। आरसीबी सेकंड में बैटिंग किया, इस रन को चेस नहीं कर पाया, एक सौ तेईस रन बना करके ऑल आउट हो गया। और इस मैच को भी केकेआर विन कर लिया इक्यासी रन से, आसानी से देख सकते हो। अब इस मैच में जो टीम मेगा लीग में रैंक वन में आकर के दो करोड़ का विनिंग किया है ना, कुछ इस प्रकार से दिखेगा। ऐसा क्यों हुआ था? क्योंकि उस मैच में आरसीबी की तरफ से top performer player Virat Kohli फिर से इक्कीस रन बनाया, फाफ डुप्लेसी तेईस रन, उसके बाद यहां से ब्रेसवेल उन्नीस run, David Willey बीस रन प्लस दो विकेट और यहां से कर्ण शर्मा दो विकेट। और ड्रीम टीम में आपको Faf du Plessis, Virat Kohli, Mitchell Bracewell, David Willey और यहां से कर्ण शर्मा दिखेगा। बाकी बात केकेआर की तरफ से टॉप परफॉर्मर प्लेयर देखो, आर गुरबाज आपको संतावन रन दिखेगा, रिंकू सिंह छियालीस run, Sunil Narine दो विकेट, वरुण चक्रवर्ती चार विकेट, शार्दुल ठाकुर अड़सठ प्लस एक विकेट और सुयश शर्मा फिर से तीन विकेट निकाला है। और ड्रीम टीम में आपको गुरबाज दिखेगा विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में, रिंकू सिंह दिखेगा, सुनील नारायण दिखेगा, वरुण चक्रवर्ती दिखेगा, चार विकेट निकाल करके कैप्टन बना है, शार्दुल ठाकुर दिखेगा जो वाइस कैप्टन बना है अड़सठ रन प्लस एक विकेट निकाल करके, लेकिन इस बार सीएसके की तरफ से खेल रहा है। यहां से सुयश शर्मा फिर से दिखेगा, पिछले मैच में दो विकेट, यहां पर तो तीन विकेट निकाला है। उसके बाद ये वाला मैच देखो जो दो हज़ार बाईस में खेला गया था इन्हीं दोनों टीम के बीच में, इसमें क्या हुआ, इसमें भी केकेआर पहले बैटिंग करके एक रन बनाता है 10 विकेट के नुकसान पर और फाइनली इस मैच को आरसीबी विन करता है तीन विकेट से। अब इस मैच में जो टीम मेगा लीग में रैंक वन में आकर के दो करोड़ का विनिंग किया है ना, कुछ इस प्रकार से दिखेगा। ऐसा क्यों हुआ था? क्योंकि उस मैच में ना आरसीबी की तरफ से top performer player Virat Kohli बारह रन फिर से दिखेगा, फाफ डुप्लेसी पांच रन, उसके बाद रदरफोर्ड अट्ठाईस रन, वनिंदु हसरंगा चार प्लस चार विकेट, शहबाज अहमद सत्ताईस run, Akashdeep तीन wicket, Harshal Patel दस रन प्लस दो विकेट। इधर से आपको दिखेगा जैक्सन कैचिंग से पॉइंट दिया था, यानी स्टंपिंग किया था और वहां से विकेट कीपिंग से पॉइंट दिया था। सुनील नारायण फिर से एक wicket plus बारह run, team Southee तीन विकेट, उमेश यादव अठारह रन प्लस दो विकेट। और ड्रीम टीम में आपको यही सब प्लेयर दिखेगा, जैसे कि जैक्सन हो गया, Rutherford, Faf du Plessis, Virat Kohli, Wanindu Hasaranga captain बना था, सुनील नारायण, शहबाज अहमद, आकाशदीप, हर्षल पटेल, टीम साउदी और उमेश यादव। अब अगर आप इन तीनों मैच को ध्यान से देखोगे ना तो आपको आरसीबी के तरफ से जो विराट कोहली है ना, हमेशा आपको ड्रीम टीम में दिखेगा। विराट कोहली यहां पर भी ड्रीम टीम में आया है बारह रन बना करके। उसके बाद इस मैच में भी आपको विराट कोहली दिखेगा ड्रीम टीम में इक्कीस रन बना करके। उसके बाद आपको विराट कोहली इस टीम में भी दिखेगा टोटल यहां पर चौवन रन बना करके ड्रीम टीम में आया है। उसके बाद फाफ डुप्लेसी भी आपको दिखेगा, यहां पर नहीं दिखेगा लेकिन इस वाले टीम में आपको फाफ डुप्लेसी दिखेगा, तेईस रन बना करके ड्रीम टीम में आया है। यहां पर भी आपको फाफ डुप्लेसी दिखेगा, पांच रन बना करके ड्रीम टीम में आया है। उसके बाद वनिंदु हसरंगा भी आपको दिखेगा, जैसे कि यहां पर कैप्टन बना है, टोटल यहां पर कितना विकेट निकाल करके, चार रन प्लस चार विकेट निकाल करके। लेकिन वनिंदु हसरंगा इस बार एस आर एच के तरफ से खेल रहा है, तो इस पर हम फोकस नहीं करेंगे। यानी दो ऐसा प्लेयर है ना जो हमेशा परफॉर्म कर रहा है इस टीम के सामने आरसीबी के तरफ से, एक विराट कोहली, एक फाफ डुप्लेसी दिखेगा। अगर बात करोगे केकेआर की तरफ से ना, तो सुनील नारायण यहां पर भी ड्रीम टीम में आया है। उसके बाद सुनील नारायण आपको यहां पर भी दिखेगा ड्रीम टीम में, और सुनील नारायण आपको इस वाले मैच में नहीं दिखेगा, यानी दोनों टीम में आया है। वरुण चक्रवर्ती पर फोकस करना, यहां पर वाइस कैप्टन बना है टोटल तीन विकेट निकाल करके वरुण चक्रवर्ती आरसीबी के सामने। उसके बाद वरुण चक्रवर्ती यहां पर कैप्टन बना है टोटल चार विकेट निकाल करके। इजी से देख सकते हो दोनों टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन बना है, एक में तीन विकेट निकाल करके, एक में चार विकेट निकाल करके। यहां पर आपको वरुण चक्रवर्ती नहीं दिखेगा। उसके बाद सिंपली सुयश शर्मा यहां पर तीन विकेट निकाला है और ड्रीम टीम में आया है, और यहां पर आपको सुयश शर्मा फिर से दिखेगा दो विकेट निकाल करके। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोनों टीम से जो हमेशा एक दूसरे के सामने परफॉर्म करता है, तो इन सभी प्लेयर पर फोकस करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे सिंपली बात करते हैं दोनों टीम का पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो इस मैच में सिंपली आरसीबी का प्लेइंग इलेवन क्या रहेगा उसके बारे में हम सिंपली बात करते हैं। तो Faf du Plessis, Virat Kohli, Rajat Patidar, Glenn Maxwell, Cameron Green, Dinesh Karthik और यहां से आपको अनुज रावत, अल्जरी जोसेफ, मयंक दागर, मोहम्मद सिराज और यश दयाल दिखेगा। तो ये हो सकता है इसका प्लेइंग इलेवन इस मैच में। अब देखो इसका इंपैक्ट प्लेयर पिछले मैच में ना महिपाल लोमरोर खेला था, तो इस मैच में भी आपको महिपाल लोमरोर इंपैक्ट वाले सेक्शन में खेलता हुआ दिख सकता है।
बाकी बात इसका मेन बॉलर के बारे में बात करोगे ना तो पहला इसका अल्जरी जोसेफ, दूसरा इसका मयंक दागर, तीसरा इसका मोहम्मद सिराज, चौथा इसका यश दयाल और पांचवा इसका मेन बॉलर है Cameron Green. Sixth bowling option है ग्लेन मैक्सवेल, जो पिछले मैच में तीन ओवर का बॉलिंग किया था और दो विकेट भी निकाला था। ऐसा क्यों हुआ था? क्योंकि ये जल्दी इसको विकेट मिल गया, जिसके कारण कैमरन ग्रीन का ओवर कट गया और इसके खाते में चला गया। तो यही इसका पांचों मेन बॉलर है, अल्जरी जोसेफ, मयंक दागर, मोहम्मद सिराज और यश दयाल और यहाँ से Cameron Green. Sixth bowling option इसका ग्लेन मैक्सवेल है। डेथ में सिंपली आपको मोहम्मद सिराज करता हुआ दिखेगा, यश दयाल आपको करता हुआ दिखेगा और कैमरन ग्रीन का भी हाईली चांस है कि आपको डेथ में करता हुआ दिखेगा। यानी ये तीन ना डेथ का स्पेशलिस्ट है आरसीबी की तरफ से, इस पर फोकस करना। आगे सिंपली बात करते हैं केकेआर का पॉसिबल प्लेइंग 11 के बारे में, जो इस मैच में आपको देखने को मिल सकता है। तो Phil Salt, Venkatesh Iyer, Shreyas Iyer, Nitish Rana, Rinku Singh, Ramandeep Singh, Andre Russell, Sunil Narine, Mitchell Starc, Harshit Rana और वरुण चक्रवर्ती। तो ये हो सकता है इसका प्लेइंग 11। अब पिछले मैच में देखो इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर सुयश शर्मा खेला था और सुयश शर्मा इस मैच में भी आपको इंपैक्ट वाले सेक्शन में खेलता हुआ दिखेगा और इस मैच में ना सिक्स्थ बॉलिंग ऑप्शन भी बनेगा केकेआर की तरफ से। यही इसका प्लेइंग 11 हो सकता है इस मैच में, क्योंकि पिछला मैच ना विन करके आ रहा है, तो मेरे अकॉर्डिंग यही प्लेइंग 11 हो सकता है। बाकी बात इसका मेन बॉलर देख लो, Andre Russell, Sunil Narine, Mitchell Starc, Harshit Rana, Varun Chakravarthy, ये इसका पांचों मेन बॉलर है। और पिछले मैच के जैसा सुयश शर्मा आपको सिक्स्थ बॉलिंग ऑप्शन दिखेगा इस टीम से। बाकी बात डेथ का बात करें तो आंद्रे रसल कंफर्म है डेथ में करेगा। पिछले मैच में हर्षित राणा किया था डेथ में, लेकिन मिचेल स्टार्क भी आपको डेथ में करता हुआ दिख सकता है। तो यहां से तीन ऑप्शन बनता है इसके तरफ से डेथ में बॉलिंग करने के लिए, एक आंद्रे रसल, यहां से मिचेल स्टार्क और हर्षित राणा, तो इस पर फोकस करना। अब आगे सिंपली हम हर एक सेक्शन को डिटेल में समझते हैं कि किस सेक्शन में आपको किसको लेना है और किसको ड्रॉप करके चलना है। तो सिंपली हम बात करते हैं विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में। तो विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में आपको आरसीबी की तरफ से दिनेश कार्तिक और अनुज रावत दिखेगा और केकेआर की तरफ से आपको फिल सॉल्ट दिखेगा। अब देखो यहां से आपको अपने टीम में ना कम से कम दो विकेट कीपर या एक विकेट कीपर को लेकर के चलना है। वो कौन होगा उसी के बारे में बात करते हैं। दिनेश कार्तिक देखो नो डाउट दोनों मैच में काफी सही परफॉर्म किया है, अड़तीस रन पहले मैच में और पिछले मैच में अट्ठाईस रन। और ये परफॉर्म तभी आया है क्योंकि दोनों मैच में आरसीबी का टॉप ऑर्डर नहीं चला है और इस मैच में ना टॉप ऑर्डर चल सकता है, तो ऐसा नहीं होगा कि बार बार आरसीबी का टॉप ऑर्डर जल्दी आउट होगा और इसका बैटिंग आएगा। मुझे लग रहा है इस मैच में ना Faf du Plessis, Glenn Maxwell, Cameron Green, इन तीनों का बल्ला चल सकता है, जिसके कारण दिनेश कार्तिक का बैटिंग आने का चांस बहुत कम रहेगा। और ये विकेट कीपिंग भी नहीं कर रहा है, जिससे ये विकेट कीपिंग से भी पॉइंट दे पाता, क्योंकि ये विकेट कीपिंग नहीं कर रहा है, अनुज रावत विकेट कीपिंग कर रहा है। और अनुज रावत का बैटिंग ऑर्डर ना नंबर छह पर है, जो हाईली चांस है कि आ ही जाएगा। और दोनों मैच में इसका बैटिंग आया है, फर्स्ट मैच में आया अड़तालीस रन बनाया, पिछले मैच में भी आया और ग्यारह रन बनाया। और प्लस पॉइंट क्या है कि ये विकेट कीपिंग कर रहा है और कैचिंग और स्टंपिंग से भी पॉइंट देगा। कम से कम पिछले मैच में कैचिंग और स्टंपिंग से 20 से 25 पॉइंट दिया था और 11 रन भी बनाया, आसानी से ड्रीम टीम में आ गया। तो दिनेश कार्तिक को लेना थोड़ा रिस्की रहेगा, मैं इसको ड्रॉप करके चलूंगा क्योंकि केवल बैटिंग करेगा और बैटिंग आएगा या नहीं आएगा कोई गारंटी नहीं है। लेकिन अनुज रावत इंपॉर्टेंट है, नंबर छह पर बैटिंग करेगा। अगर बाई चांस मान लेते हैं इसका बैटिंग नहीं भी आएगा ना, तो आपको विकेट कीपिंग से कम से कम तीस चालीस पॉइंट दे देगा और ड्रीम टीम में आसानी से आ जाएगा। तो अनुज रावत इंपॉर्टेंट है। यहां से फिल सॉल्ट तो इंपॉर्टेंट बनेगा ही बनेगा क्योंकि ये केकेआर की तरफ से ओपनिंग करेगा और प्लस पॉइंट क्या है, विकेट कीपिंग भी यही कर रहा है, एक ही इसके पास विकेट कीपर है और पिछले मैच में चौवन रन भी बनाया था और विकेट कीपिंग से भी 20 से 25 पॉइंट दे करके गया था। यानी हर एक विकेट कीपर ना आपको कैचिंग और स्टंपिंग से 20-25 पॉइंट दे ही देगा, बाकी बात जो बैटिंग से परफॉर्म करेगा वो अलग है। तो यहां से ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, मैं इन दोनों को अपने टीम में लेकर के चलूंगा। आगे सिंपली बात करते हैं बैटिंग वाले सेक्शन में। तो बैटिंग वाले सेक्शन में आपको आरसीबी की तरफ से फाफ डुप्लेसी और विराट कोहली दिखेगा, केकेआर की तरफ से वेंकटेश अय्यर, यहां से श्रेयस अय्यर दिखेगा और आगे सिंपली इधर से आपको रजत पाटीदार, नीतीश राणा दिखेगा केकेआर की तरफ से और रिंकू सिंह दिखेगा। अब सिंपली देखो टोटल आपके पास ना सात बैट्समैन हो जाता है, लेकिन लेना आपको कम से कम चार बैट्समैन या तीन बैट्समैन को लेकर के चलना है। तो किसको लेना है उसी के बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फाफ डुप्लेसी के बारे में। काफी बेहतरीन प्लेयर है और पिछले साल ना काफी ज्यादा रन बनाया था, यानी रन वाले रिकॉर्ड में देखोगे ना तो फाफ डुप्लेसी ना नंबर तीन पर आया था। नंबर वन, नंबर वन पर शुभमन गिल, नंबर टू पर विराट कोहली था और नंबर तीन पर इसी का नाम था फाफ डुप्लेसी का। और इसका होम ग्राउंड है, लेकिन दोनों मैच में इसका बल्ला सही से नहीं चला है। लेकिन केकेआर के सामने सैंतालीस का एवरेज, वेन्यू पर लगभग चौवालीस का एवरेज है। तो फाफ डुप्लेसी को एकदम बाय डिफॉल्ट फिक्स लेकर के चलना अपनी टीम में। कब तक बंदा खामोश बैठेगा, कभी ना कभी अपना जलवा दिखा ही देगा और होम ग्राउंड है तो चांस बनता है कि इस मैच में इसका बल्ला चलेगा। विराट कोहली को ड्रॉप नहीं कर सकते हो, काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। पिछले मैच में गजब पारी को संभाला था। अगर पिछले मैच में ना विराट कोहली का बल्ला नहीं चलता और सतहत्तर रन नहीं बनाता ना तो आरसीबी उस मैच को हार जाता। इसलिए जहां पर मैटर बड़ा होता है ना विराट कोहली वहां पर खड़ा होता है, आपको पता होगा। तो ये दोनों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ड्रॉप करने का रिस्क मत ले। उसके बाद आपको केकेआर की तरफ से वेंकटेश अय्यर दिखेगा जो ओपनिंग करेगा इस मैच में। ओपनिंग नहीं नंबर तीन पर खेलेगा, क्योंकि पिछले मैच में ना सुनील नारायण ओपनिंग किया था, तो हो सकता है इस मैच में भी आपको सुनील नारायण ओपनिंग करता हुआ दिखेगा। तो वेंकटेश अय्यर ना उतना खास प्लेयर इस मैच में नहीं बनेगा क्योंकि इसका रिसेंट फॉर्म काफी खराब दिखेगा और ये ना संभल करके नहीं खेलता है, पिच पर टाइम नहीं देता है, आएगा और मारने के चक्कर में रहेगा। तो इस मैच में ना वेंकटेश अय्यर का जो विकेट है ना वो जाने का चांस रहेगा, इसीलिए मैं अपने टीम से इसको ड्रॉप करके चलूंगा। लेकिन अगर आपको लेना है ना तो ले सकते हो क्योंकि क्वालिटी प्लेयर है। पिछले मैच में क्या हुआ था, एस आर और एमआई के बीच में ट्रेविस हेड अभिषेक शर्मा पर कोई फोकस नहीं कर रहा था, लेकिन वही दोनों पेल करके चला गया। इसीलिए वेंकटेश अय्यर पर कोई फोकस नहीं करेगा और यहां पर नीतीश राणा पर भी कोई फोकस नहीं करेगा। तो इन दोनों को डिफरेंशियल पिक के तौर पर आपको लेना पड़ेगा। अगर आप वही करोगे जो ऑलरेडी लाखों करोड़ों लोग कर रहा है ना, तो आप कभी भी विनिंग नहीं कर पाओगे। इसीलिए अगर आपको ड्रीम इलेवन में या किसी भी एप्लीकेशन में मेगा लीग में अच्छा खासा रैंक लाना है ना, तो आपको उन प्लेयर को लेना पड़ेगा जो लाखों और करोड़ों लोग उसको ड्रॉप करके चल रहा है, जिसमें से इस मैच में आपके पास वेंकटेश अय्यर दिखेगा। श्रेयस अय्यर को लेकर के चलना इंपॉर्टेंट है, बड़ा प्लेयर है, कभी भी परफॉर्म कर सकता है। वर्ल्ड कप में ऑलरेडी पता होगा इसका परफॉर्म कैसा आया था, भले ही पिछले मैच में जीरो रन क्यों ना बनाया हो। और इस टीम के सामने दस मैच में दो सौ चौरासी रन, अट्ठाईस का एवरेज है। वेन्यू पर तीन मैच में एक सौ उन्नीस रन, लगभग चालीस का एवरेज है। तो यहां से एक फाफ डुप्लेसी, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। वेंकटेश अय्यर के बारे में मैंने आपको बता दिया है ऑलरेडी। आगे सिंपली बात करते हैं रजत पाटीदार के बारे में। उतना क्वालिटी बैट्समैन नहीं है, भले ही ये नंबर तीन पर बैटिंग करेगा या नंबर चार पर बैटिंग करेगा, लेकिन मैं इस पर भरोसा नहीं करूंगा। दोनों मैच में इसका बैटिंग आया, फर्स्ट मैच में बैटिंग आया, जीरो रन बना करके आउट हो गया। उसके बाद पिछले वाले मैच में बैटिंग आया, अट्ठारह रन मात्र बनाया है, तो मैं इसको सिंपली ड्रॉप करके चलूंगा। नीतीश राणा आपके लिए क्वालिटी बन सकता है इस मैच में। वेंकटेश अय्यर और नीतीश राणा इस मैच में इंपॉर्टेंट बनेगा, क्योंकि इन पर लोग भरोसा नहीं करेगा और यही प्लेयर आपको मेगा लीग विनिंग करवा सकता है। अगर मेगा लीग में rank one, rank two, rank three लाना है ना, बड़ा सोच रखते हो ना, तो आपको रिस्क भी लेना पड़ेगा। अगर रिस्क नहीं लोगे ना तो मेगा लीग जीतने का सपना छोड़ दो, कभी भी नहीं जीत पाओगे। आगे बात करते हैं रिंकू सिंह के बारे में। अब देखो रिंकू सिंह पर एक चीज फोकस करना, रिंकू सिंह कहां पर बैटिंग करता है? नंबर सात पर बैटिंग कर रहा है केकेआर की तरफ से। तो खुद दिमाग लगा करके देखो रिंकू सिंह का बैटिंग कब आएगा? रिंकू सिंह का बैटिंग तभी आएगा जब केकेआर का टॉप ऑर्डर कोलैप्स होगा, यानी केकेआर का टॉप ऑर्डर जल्दी आउट होगा। जैसे कि श्रेयस अय्यर हो गया, वेंकटेश अय्यर हो गया, ये सब आउट जल्दी हो गया ना, तो रिंकू सिंह का बैटिंग आने का चांस रहेगा। लेकिन अगर केकेआर का टॉप ऑर्डर ही ड्रॉप नहीं होगा ना, तो उस कंडीशन में हाईली चांस है कि रिंकू सिंह का बैटिंग नहीं आएगा, और अगर आएगा भी ना, जो बहुत कम चांस है, तो अट्ठारहवें या उन्नीसवें ओवर में आएगा, तो वहां पर छह गेंद खेल करके क्या ही कर लेगा। इसीलिए मैंने बोला ना, रिंकू सिंह को लेना है ना तो केकेआर का टॉप ऑर्डर को ड्रॉप करके चलना। कम से कम टॉप ऑर्डर में दो बैट्समैन को ड्रॉप करो और रिंकू सिंह को अपने टीम में घुसा लो, क्योंकि टॉप ऑर्डर ड्रॉप होगा तभी रिंकू सिंह का बैटिंग आएगा, यही दसवें ओवर में या बारहवें ओवर में, और वहां से इसको खेलने का मौका बनेगा और आपको अच्छा खासा परफॉर्म करके भी दे सकता है। समझ में आ चुका है। आगे सिंपली बात करते हैं ऑलराउंडर वाले सेक्शन में। तो ऑलराउंडर वाले सेक्शन में आपको आरसीबी की तरफ से ग्लेन मैक्सवेल और कैमरन ग्रीन दिखेगा। केकेआर की तरफ से रमनदीप सिंह जो नंबर छह पर बैटिंग कर रहा है, आंद्रे रसल और यहां से सुनील नारायण दिखेगा। अब यहां से इंपॉर्टेंट कौन है उसके बारे में थोड़ा जान लो। दोनों यहां से इंपॉर्टेंट है, मैक्सवेल और कैमरन ग्रीन, इन दोनों को ड्रॉप मत करना, ले करके चलना। बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहा है।
मैक्सवेल का बल्ला दोनों मैच में चला नहीं है, यहाँ पर जीरो यहाँ पर दो, लेकिन इस मैच में चल सकता है। सबसे फर्स्ट मैच में जीरो रन बनाया, पिछले मैच में तीन रन, लेकिन दो विकेट भी निकाला था, लेकिन इस मैच में चल सकता है। और मैक्सवेल किस प्रकार का प्लेयर है ऑलरेडी पता होगा। कैमरन ग्रीन बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, नंबर तीन पर बैटिंग कर रहा है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट मैच में अट्ठारह रन प्लस दो विकेट भी निकाला था। तो इन दोनों को एकदम बाय डिफॉल्ट फिक्स लेकर के चलना और खास करके इस मैच में जिस प्रकार का पिच है ना, ऑलराउंडर पर फोकस करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा। रमनदीप सिंह उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं है, रिसेंट फॉर्म भी कोई खास आपको दिखेगा नहीं, भले ही पिछले मैच में पैंतीस रन बनाया है, नंबर छह पर बैटिंग करेगा और इसका बैटिंग आ गया क्योंकि टॉप ऑर्डर जल्दी आउट हो गया था केकेआर का पिछले मैच में। और इसका एक मेजर प्रॉब्लम है, ये बॉलिंग नहीं कर रहा है। अगर ये बॉलिंग करता ना कम से कम दो या तीन ओवर तो मैं इसको लेकर के चलता, लेकिन मैं फिलहाल के लिए इसको ड्रॉप करके चलूंगा। आंद्रे रसल इंपॉर्टेंट है, चार ओवर पूरा बॉलिंग भी करेगा और बैटिंग से पिछले मैच में क्या गर्दा उड़ाया है, चौसठ रन प्लस दो विकेट, गजब का छक्का मारा था, आपको पता होगा, अगर आपको पता है ना तो कॉमेंट करके बताना। और पिछले मैच में प्लेयर ऑफ द मैच बना था, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है तो लेकर के चलना। सुनील नारायण अगर पिछले मैच के जैसा ये ओपनिंग किया ना तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, लेकिन अगर ये ओपनिंग नहीं करेगा, नंबर आठ पर बैटिंग करेगा तो उस कंडीशन में ड्रॉप करके चल सकते हो, क्योंकि मैं मान रहा हूं कि चार ओवर का पूरा बॉलिंग करेगा, मैं मानता हूं, लेकिन अगर ये ओपनिंग करेगा तो लेकर के चलना। अगर बॉलिंग से फ्लॉप भी हो गया ना तो बैटिंग से आपको बीस पच्चीस रन बना ही देगा। तो यहां से आपके लिए मैक्सवेल, कैमरन ग्रीन और आंद्रे रसल ये तीनों सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सुनील नारायण इस मैच में ओपनिंग किया तो लेकर के चलना, अगर आठ नंबर में बैटिंग किया तो ड्रॉप करके चलना, सिंपल सा फंडा है। आगे सिंपली बात करते हैं बॉलिंग वाले सेक्शन में, तो आरसीबी की तरफ से अल्जरी जोसेफ और यहाँ से मयंक दागर दिखेगा, इधर से मिचेल स्टार्क और हर्षित राणा दिखेगा और आगे सिंपली आपको मोहम्मद सिराज, यश दयाल और यहाँ से वरुण चक्रवर्ती दिखेगा। बॉलिंग वाले सेक्शन में आपके पास टोटल सात बॉलर मिलेगा, लेकिन इनमें से कम से कम आपको तीन बॉलर या मैक्सिमम चार बॉलर को लेकर के चलना है, क्योंकि पिच कैसा है, हाईली बैटिंग पिच है, तो यहाँ पर बैट्समैन को सपोर्ट मिलेगा ना कि बॉलर को, लेकिन फास्टर बॉलर को थोड़ा सा ज्यादा सपोर्ट मिलेगा, ऑलरेडी मैंने पीछे बता दिया है। तो देखो अल्जरी जोसेफ ना इस मैच में बाई चांस आपको खेलता हुआ ना दिखे ना, अगर खेलता है फिर भी इसको ड्रॉप करके चलना। अगर इसके जगह पर सिंपली रिस टॉपली या लॉकी फर्गूसन खेलेगा तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, उस पर फोकस करना। अगर ये खेलता है तो मैं इसको ड्रॉप करके चलूंगा, क्योंकि इसके पास उतना ज्यादा क्वालिटी नहीं है और ना ही वेरिएशन है। उसके बाद देखो मयंक दागर, इसको मैं ड्रॉप करके चलूंगा, क्वालिटी प्लेयर नहीं है, दोनों मैच खेला है, दोनों में बॉलिंग भी किया लेकिन एक एक विकेट भी नहीं निकाला है। फर्स्ट वाले मैच में जीरो विकेट, पिछले मैच में भी जीरो विकेट, अभी तक एक विकेट नहीं निकाला है इस आईपीएल में। मिचेल स्टार्क इंपॉर्टेंट है, भले ही पिछले मैच में इसको एक भी विकेट नहीं मिला है, लेकिन किस प्रकार का बॉलर है ऑलरेडी पता होगा, इसको लेकर के चलना। और आपके हर एक ओपोनेंट के टीम में भी रहेगा, अगर गलती से एक विकेट भी निकाल लिया ना तो उनतीस पॉइंट आसानी से देगा, जिसके कारण आपको एक तरफा हरा सकता है। तो स्टार्क आपके लिए इंपॉर्टेंट है। हर्षित राणा पिछले मैच में डेथ में बॉलिंग किया और तीन विकेट निकाल लिया, लेकिन ऐसा बार बार नहीं होगा। पिछले मैच में तीन विकेट निकाला है तो ऐसा नहीं कि इस मैच में भी इसको तीन विकेट मिलेगा, लेकिन फिर भी लेना चाहते हो तो ले सकते हो, क्योंकि वो वाला पिच अलग था और ये वाला पिच अलग है। जैसा मैंने बोला इस पिच पर बैट्समैन को सपोर्ट मिलता है ना कि बॉलर को।
इन चारों में से सबसे बेहतरीन ऑप्शन आपके लिए बनेगा मिचेल स्टार्क, क्योंकि इसके पास क्वालिटी है बॉलिंग करने का और इसके पास वेरिएशन भी है बॉलिंग करने का, तो इसको लेकर के चलना। अगर आपको हर्षित राणा को लेना है तो आसानी से पिक करके चल सकते हो, नो डाउट, लेकिन मैं फिलहाल के लिए इस पर डाउट हूं। मैं सबसे ज्यादा ऑलराउंडर और बैटिंग वाले सेक्शन पर फोकस करके चल रहा हूं। अगर ऑप्शन बचेगा तो मैं इसको जरूर कवर करूंगा। आगे सिंपली बात करते हैं मोहम्मद सिराज के बारे में। इसको ड्रॉप मत करना, इसका होम ग्राउंड है। पिछले मैच में दो विकेट निकाला, इस टीम के सामने बारह मैच में तेरह विकेट, वेन्यू पर सोलह मैच में इक्कीस विकेट है और पिछले मैच में दो विकेट निकाल करके आ रहा है इसी वेन्यू पर, तो इसमें थोड़ा जज्बा रहेगा परफॉर्म करने का, तो इस मैच में परफॉर्म करके दे सकता है और ऑलरेडी आपके हर एक ओपोनेंट के टीम में रहेगा, क्योंकि पिछले मैच में दो विकेट निकाल करके आ रहा है। और सेम फंडा अगर एक विकेट भी निकाल लिया गलती से तो आपको एक तरफा हरा देगा, इसीलिए सिराज को लेकर के चलना। यश दयाल उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पिछले मैच में एक विकेट, उससे पहले एक विकेट। अगर ट्राई करना है तो ट्राई कर सकते हो जीएल में, स्मॉल लीग में मत लेना। अगर यश दयाल को लोगे मेगा जीएल में तो सिराज को ड्रॉप करके चलना, एक फंडा ये भी बनेगा। वरुण चक्रवर्ती इंपॉर्टेंट है, पीछे मैंने आपको दिखाया आरसीबी के सामने एक मैच में चार विकेट निकाल करके कैप्टन बना है, एक में तीन विकेट निकाल करके वाइस कैप्टन बना है। आरसीबी के सामने हमेशा परफॉर्म करता है वरुण चक्रवर्ती, आठ ही मैच में चौदह विकेट है आरसीबी के सामने और इसी वेन्यू पर एक मैच में तीन विकेट निकाल करके वाइस कैप्टन बना था, जैसा मैंने पीछे बताया है। रिसेंट फॉर्म एक विकेट, दो विकेट, चार विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, काफी सही दिखेगा। तो ये आपका बॉलिंग वाला सेक्शन है, समझ में आ चुका है हर एक सेक्शन में किसको लेना है किसको ड्रॉप करना है। बाकी बात इसका बेंच और इंपैक्ट वाला सेक्शन देख सकते हो। पिछले मैच में महिपाल लोमरोर इंपैक्ट वाले सेक्शन में खेला था, सत्तर रन भी बनाया और इधर से सुयश शर्मा खेला था इंपैक्ट वाले सेक्शन में, बॉलिंग किया लेकिन एक भी विकेट नहीं मिला। लेकिन इस मैच में मिल सकता है क्योंकि आरसीबी के सामने दो ही मैच में पांच विकेट निकाला है, एक में दो विकेट और एक में तीन विकेट, पीछे मैंने आपको दिखाया था। और ये जो दो, दो विकेट निकाला है ना इसी वेन्यू पर निकाला था, समझ में आ चुका है। बाकी बात देखो इस मैच में ना अल्जरी जोसेफ के जगह पर आरसीबी सिंपली रिस टॉपली या लॉकी फर्गूसन को खिला सकता है, तो इस पर फोकस करना। बाकी बात इधर से मनीष पांडे दिखेगा और आर गुरबाज दिखेगा बेंच वाले सेक्शन में। आगे सिंपली बात करते हैं ट्रंप एंड की प्लेयर के बारे में, जो इस मैच में आपको रियली में मेगा जीएल विनिंग करवा सकता है। मेगा जीएल में इन सभी प्लेयर पर खास तौर पर फोकस करना। एक आपका Virat Kohli, Faf du Plessis, Glenn Maxwell, Cameron Green, Varun Chakravarthy, Sunil Narine, Harshit Rana, sorry Nitish Rana और आंद्रे रसल। तो ये आपका आठ ऐसा प्लेयर है ना जो हमेशा एक दूसरे के सामने परफॉर्म करता है, इस पर फोकस करना मेगा जीएल में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी बात इस मैच में आपको कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बना करके चलना है, तो बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन बनेगा, तो रसल आपके लिए सबसे बेहतरीन कैप्टन बनेगा, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, पिछले मैच में काफी सही परफॉर्म किया है। विराट कोहली भी कैप्टन का बेहतरीन ऑप्शन बनेगा, फाफ डुप्लेसी का बल्ला नहीं चला। उसके बाद आपके पास कैमरन ग्रीन भी बेस्ट ऑप्शन बनेगा वाइस कैप्टन का, कैप्टन मत बनाना। वरुण चक्रवर्ती भी इंपॉर्टेंट है जो रिस्क लेना चाहता है, श्रेयस अय्यर पर भी रिस्क ले सकते हो, लेकिन सबसे बेस्ट ऑप्शन ये चार ही मुझे लग रहा है इस मैच में कैप्टन और वाइस कैप्टन का। मेरा क्या रहेगा आगे आपको पता चल जाएगा। आगे सिंपली बात करते हैं टीम के बारे में, जो मैंने इस मैच का टीम बनाया है यही सब नॉलेज को यूज करके। विकेट कीपिंग वाले सेक्शन में फिल सॉल्ट और अनुज रावत दिखेगा जैसा मैंने बोला। उसके बाद बैटिंग वाले सेक्शन में Virat Kohli, Faf du Plessis, Shreyas Iyer दिखेगा।
ऑलराउंडर वाले सेक्शन में मैक्सवेल, रसल और कैमरन ग्रीन दिखेगा। बॉलिंग वाले सेक्शन में मिचेल स्टार्क, मोहम्मद सिराज और वरुण चक्रवर्ती रहेगा। यानी लगभग केस में मेरा टीम यही रहेगा। कैप्टन मैंने किया है आंद्रे रसल को, वाइस कैप्टन मैंने किया है विराट कोहली को। अगर आरसीबी सेकंड इनिंग में बैटिंग किया ना तो मैं कैप्टन विराट कोहली को कर सकता हूं और वाइस कैप्टन आंद्रे रसल को कर सकता हूं। बाकी बात जैसा मैंने बोला, फाफ डुप्लेसी और ग्लेन मैक्सवेल भी कैप्टन वाइस कैप्टन का बेस्ट ऑप्शन बनेगा इस मैच में। अगर इस मैच में कोई भी चेंजिंग होता है मेरे टीम में, अगर चेंजिंग होगा ना तो ज्यादा नहीं एक से दो प्लेयर का मैं चेंजिंग करने वाला हूं। वो आपको टॉस के बाद Telegram में ही पता चलेगा। तो Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लेना। और ऑलरेडी मैंने बता दिया है कैसे आपको ज्वाइन करना है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।